6 अगस्त को हिरोशिमा और 9 अगस्त को नागासाकी पर परमाण बम गिराकर अमेरिका ने कई बैज्ञानिक और रणनीतिक लक्षों को एक साथ साधा था विश्विजे बनना हर ताकत वर देश के ताना साह का सपना होता है हिटलर ने भी यही सपना देखा था एक सब्तम्बर 1949 को पोलेंट पर अचानक हमला करके उसने इस सपने को पूरा करने की सुरुवात की तो यह एक तरह से दित्ये विश्विद्ध की भी सुरुवात थी सुदूर्पूर्ग में जापान का राजवन्स भी इसी सपने को पूरा करने के लालसा में 1937 से एसिया प्रसांद छेतर में अपना विश्तार कर रहा था जल्दी ही वह भी दितिये विशिद्ध में शामिल हो गया हिटलर ने ताव में आकर 22 जून 1941 को सोवियत संग वर्तमान रूश पर आक्रमण कर रूसी रिक्ष को छेड़ दिया था जापान ने भी उनमाद में आकर 7 दिसंबर 1941 को प्रशांत महासागर में इस्थित अमेरिकी नौसाने कड़े परल हारबर पर धुआधार बंबारी कर दी और अमेरिका को चिनोती देदी थी जापान का यहां उकसावा अमेरिका के लिए दितिय विश्युद में कूड पढ़ने का खुला नयोता बन गया सुरुआत में तो ये दोनों देश काफी तेजी से आगे बढ़े जर्मनी का यूरोप के एक बड़े हिस्से पर कबजा हो गया तो जापान एशिया प्रशान्त महासागर के बहुत बड़े भुभाग पर अपना विश्तार कर चुका था लेकिन 1942 में हवाई के पास जापानी सेना की और 1943 में इस्टालिन गार्ड में जर्मन सेना की पराजय के बाद किस्मत का पहिया इन दोनों देशों के लिए उल्टा गुमने लगा अगले दो सालों में ही जर्मनी की हार तहे हो गई अपने 56 जर्म दिन के 10 दिन बाद 1945 में 29-30 अप्रैल के बीच वाली रात हिटलर ने बरलिन के अपने भूमिकत बंकर में पहले तो अपनी प्रेमिका एफा ब्राउन से साधी रचाई और कुछ ही घंटे बाद दोनों ने आ भगोड़े बनने या आत्मसमरपड की सरमिंदगी के बदले मृत्य का वरण कर रहे हैं हिटलर की आत्मत्या के एक ही सब्ताबाद 7-8 मैई वाली मदरात्री को जर्मनी ने बिना सर्थ आत्मसमरपड कर गया इस तरह यूरोप में तो दितेवी शिद्ध का अंध हो गया पर जर्मनी की पराजय के दो महिने बाद बर्लिन से सटे पोर्ट्सडैम नगर में 17 जुलाई से 2 अगस्त 1945 तक एक सखर सम्मेलन हुआ इसमें दिती विश्द के तीन मुख विजय था अमेरिका के राष्टपती हैरी टूमैन, ब्रिटेन के प्रधानमंद्री विश्टन चर्चिल और सोवियत संग के नेता जोसेफ स्टालिन सामिल थे इस बैटेक में जर्मनी के विभाजन पर सहमती बनी इसी सम्मेलन के दौरान राष्टपती टूमैन को यह समाचार मिला कि 16 जुलाई को अमेरिका के लास अलामास मरुस्तल में पहले इरेनियम परमाड़ बम का परिछण यानि ट्रिनिटी स्टेस्ट सफल रहा या भी कि वैसा ही दूसरा बम यानि लिटिल बॉई युद्ध में इस्तेमाल के लिए प्रशान्त महासागर के तीन यान दीप पर भेजा जा रहा है उसी दिन चर्चिल को भी ये बात पता चल गई अपने संस्मरडों में उन्होंने लिखा अचानक कि वह भैस अपने गायब हो गया था उसकी जगा इस शांतना देने वाले संभावना ने ले ली कि अब एक या दो बिधनसक हमले यो धिका अंत कर देंगे राष्टपती ट्रुमेन अपनी डायरी में उस बैठक का जिक्र करते हुए लिखते हैं कि 24 जुलाई के दिन सोवियत नेता श्टालिन से उन्होंने कुछ ऐसे ढंग से मानुए कोई बड़ी बात नहीं है यह कहा कि अमेरिका ने एक ऐसा बम बना लिया है जिससे जापान के होश्ट काने लगाया जा सकते हैं स्टालिन ने भी बड़े सहज भाव से कहा कि उसका सदुपियोग ही करें तो बहतर है समझाज आता है कि अमेरिका की परमाडबम पर्योजना मैनहेटन प्रोजेक्ट से जुड़े जर्मन मनसे उप्रेटिस भावतिक सास्त्री क्लाउस फुक्स के जरिये जो रूसी जासूस भी थे इस टलन को इस बम की भनक मिल चुपी थी इस टलने उसी साम सोवियत गुप्चर सेवा के प्रमुख लावरेंती वेरिया को हिदायत दी कि नीश्यों तिरालेश से चल रहे रूशी परमाडबम के काम में तेजी लाई जाए 25 जुलाई को अमेरिकी राष्टपती टुमैन ने फिलिपीन सागर में से तीनी आंदीब पर तैनाद अमेरिका की प्रशान्त महासागर ये वायुसेना के मुक्ष कमांडर को पोर्टस डैम से ही आदेश दिया कि तीन अगस्त तक बिसेस बम के इस्तिमाल की तैयारी कर लिजाए जिस बिसेस बम लिटिल बाई को तीन अगस्त को गिराने की बाद टुमैन कर रहे थे वह यूरेनियम बम था लिसकिन इसके साथ ही एक दूसरा बम फैट मैन भी तयार हो रहा था यह प्लूटोनियम बम था जिसे ट्रिनिटी प्रिक्षण के दो सप्ता बाद तयार कर लिया गया था हाला कि उसका पूर्ड प्रिक्षण भी बाकी था यह जानने के लिए कि दोनों में से कौन कितना संघारक है दोनों प्रकार के बम जापान के दो सहरों में गिराए जाने थे इसके लिए जापान के चार सहरों की सूची तयार की गी संभावित लक्षें की पहली सूची में हिरोसीमा की अलावा कोकूरा, क्योटो और नीगाटा के नाम सामिल थे नागा साकी अमेरिका की निसाने पर नहीं था लेकिन अमेरिका के ततकालिन युद्धमंत्री इस्टिम्शन के कहने पर जापान की पुरानी राजधानी क्योटो का नाम संभावित सहरों की सूची से हटा कर उसकी जगा नागा साकी का नाम सामिल कर लिया गया इस टिम्शन ने अपनी पत्नी के साथ क्योटो में कभी हनिमून मनाया था और वो नहीं चाहते थे कि वह मटिया मेट हो जाए वहीं दूसरी तरफ अमेरिका के जनरल ड्वाइट आइजन हाईवर जैसे सैनिक अपसर और लियो जिलाड जैसे भातिक सास्त्री इस बम के प्रियोग के बिरुदे थे उनका कहना था कि से सोवियत संग के साथ परमाड हत्यारों की घा तक होड चल पड़ेगी उनका यह भी मानना था कि उर्वोप में जरमनी की पराजय के बाद से जापान इतना कमजोर हो गया है कि देर सबेर वो अपने आप घुटने टेकने ही वाला है लेकिन रास्टपटी ट्रुमैन और उनके सलाकार जापान पर परमाडवम गिराने के अपने इरादे पर अटल रहे उनका कहना था कि दो अरब डॉलर का प्रियोग कर इन बमों का विकास क्या इसलिए गिया गया है कि उनका कभी इस्तेमाल ही ना हो तरक दिया गया कि इन बमों की मार से जापान जल्दी आत्म समरपड कर देगा और अमेरिकी सैनिको का कटना वरना बंद हो जाएगा अमेरिका के लिए अपने सैनिकों की यह अत्रिक चिंता जापानी सैनिकों की उस चीवटता से भी निकली थी जिसके बूते उन्होंने जुलाई 1945 में ओकी नावा की लड़ाई में 12,500 अमेरिकी सैनिकों का सफाया कर दिया था तब तक पूरे प्रशान्त महासागरे चित में करीब 70,000 अमेरिकी सैनिक मारे जा चुके थे एक सच्चाई यह भी है कि 1945 का जुलाई महिना आने तक जाबान सांति वारता के रास्ते तलासने लगा था पूर्टसडाम सिकर सम्मेलन से एक सप्ता पहले नौजलाई को माश्कों में जापानी राजदूत ने सोवीत विदेश मंतरी व्याचेशलाओ मौलोतों से मिलकर अनरोद कि पूर्टसडाम सिकर सम्मेलन के नेताओं से कहा जाए कि जापान उनके साथ सांति वारताएं चाह 25 जुलाई 1945 के विशेज बम के इस्तिमार की तैयारी शुरू करने के आदेश के अगले दिन यानि 26 जुलाई को रेश्टपती ट्रूमैन ने पोर्टस डैम में अमेरिका, ब्रिटन और चांक ऐसे के राष्टवादी चीनगराज की ओर से एक सईयुक्त घोशडा पत्र पढ़ कर सुनाई इसमें जापान से आविलंब विना सतर्त आत्म समरपड कर देने की मांग की गई थी इसके लिए सोवियत संग से कोई मस्विरा नहीं किया गया जबकि सोवियत संग के विदेश मंत्री मोलोतो ने अनरोध किया था कि इस घोशडा को कुछ दिनों के लिए टाल दिया जाए तैकि उनकी सरकार जापान के साथ अपनी अनाक्रमण संधिका अंत घोशित कर सके 1949 के सोवियत जापानी सीमा संगर्स के बाद 13 अप्रेल 1941 को दोनों देशों ने अगले पांच वर्सों तक एक दुसरे पर आक्रमण नहीं करने की संधिकी थी लेकिन दो महिने बाद ही जब सोवियत संग जर्मन अक्रमण का सिकार बना तो उसले हिटलर विरोधी मितर राष्टों के गुट में सामिल होना पड़ा इस दोरान उसने मितर राष्टों को यह आश्राषन दिया कि जरूरत पढ़ने पर वा सदूर पूर्व में जर्मनी के साथी जापान की बुरुध मोर्चा खोलने से नहीं हिचकीगा यह दुविदा जापान के साथ भी थी कि वह एक ऐसे देश के साथ अनाकरमर संध कैसे निगाए जोसके परम मितर जर्मनी के साथी धुमे है फिर भी दोनों देश 1945 तक समय निकालते रहे अमेरिका और बिटेन आगरा कर रहे थे कि सुदूर पूर्ग में उनका बोज हलका करने के लिए शोवियत संग जापान की बुरुध मोर्चा खोले सोवियत संग ने अंतता 5 अप्रेल 1945 को जापान के साथ अनाकरमर संध से अपना हाथ कीच लिया पूर्ट्स्टेम सिकर समयलन के समापन के तुरंद बाद उसने 8 अगर्स 1945 को जापान अधिकित मंचूरिया पर आकरमर कर दिया अमेरिकी राष्टपती टूमैन की प्रात्मिक्ता इस बीच बदल चुकी थी 16 जुलाई वाले सफल परमाण परिक्षण के बाद वे जापान को अकेले ही धूल चटाना चाहते थे अब उन्हें सोवियत संकी कोई आवशक्ता नहीं थी 26 जुलाई 1945 वाली अपनी पोर्ट्स्टेम गुष्टबा में उन्हें कहा हमारी संपूर्ण सैन शक्ती और द्रण निश्चेकार्थ है जापानी सेना का अपरिहर बिनाश और जापानी देश का अपरिहर विध्धंश जापान पर पूरी तरा कपजा कर लिया जाएगा उसके नेताओं को अबदर्स्त और तहस नहस कर दिया जाएगा लोग तंत्र की अस्थापना होगी और युद्ध अपरादियों को तंडित किया जाएगा जापान के भुभाग को चार मुक्ष दीपों तक सीमित कर उससे छतिपूर्थी वसूली जाएगी 6 अगस्त 1945 को हिरोसिमा पर यूरेनियम वाला पहला परमाड़ बंबिरा और 43 सेकंड के भीतर सहर के केंद्री हिस्से का 80% हिस्सा निस्ता नबूत हो गया 10 लाख सेल्सियस तापमान वाला आग का एक ऐसा गोला तेजी से फैला जिसने 10 किलोमेटर की दायरे में आई हर चीच को राख कर दिया सहर के 76,000 घरों में से 70,000 तहसनेस या छतिकरत्स हो गए 70 से 80,000 लोग तुरंत मर गए जो लोग नगर केंद्र में थे उनके सरीर तो भाब बन गए जैसे यह सब परियाप्त ना हो तीन ही दिन बाद 9 अगस्त को 11 बच कर 2 मिनिट पर नागा साकी पर दूसरा पर माड़ बम गिराया जया यूरेनियम से भी अधिक विद्धनसकारी प्लोटेनियम वाले इस बम ने एक किलोमेटर के दायरे में 80% मकानों को भस्व कर दिया अनुमान है कि वहां भी 70-80,000 लोग मारे गए दोनों बमों का आउचित तिशिद्ध करने के लिए तरकिया दिया गया है कि उनके प्रियोग के बिना जापान आत्म समरपण में टाल मटोल जारी रखता जर्मनी के सालमिनिक प्रशार नेटवर्ग A.R.D. के जापान समबादाता क्लाउस सेरर ने जापान और अमेरिका के वैग्यानिकों, इतिहासकारों और पुराने शैनिक अधिकारियों के साथ बाच्ची तथा दित्य विश्यंति के समय की अमेरिकी न्यूज फिल्मों के अलोकों से ये जानने की कोशिश की कि क्या नागा साकी पर दूसरा बम गिराना जरूरी था अपनी खोच पर सेरर ने एक पुस्तक भी लिखी और एक डाकुमेंटरी फिल्म भी बनाई है सेरर ने पाया कि जापान पर दो बम इसलिए गिराये गए क्योंकि अमेरिका के पास उस समय दो प्रकार के अलग अलग बम थे एरेनियम वाला बम हिरोसिमा पर गिराया गया और प्लूटोनियम वाला बम नागा साकी पर ये दूसरा बम बहुत खर्चीला था और तब तक बिना परिक्षण वाला प्रोटोटाइब था उसका गिराया जाना सीधे लडाई के मैदान में परिक्षण के समान था जापान ने इस दूसरे बम के बाद 15 अगस्त 1945 को अपनी हार मान ली थी दो अगस्त को उसने विधिवत आत्म समर पड़ कर दिया था आठ अगस्त 1945 को जापान की विद इस टालिन की उदिघोशरा से अमेरिका को यह डर भी लगने लगा था कि कहीं ऐसा नहों कि अपने प्लूटोनियम बम फैट मैन का वहां पर इच्छन ही न कर पाए इस कारण से भी उसे गिराने की तारीक 13 अगस्त के बदले 9 अगस्त कर दी गई उसे ये भी सुनिशित करना था कि जर्मनी की तरह कहीं जापानी मुखी भी उन पर भी रूसी सैनिक पहले पहुँचकर अपना जंडा न फैरा दे तब हो सकता था कि जापान उसके साथ उसके हाथ से पूरी तरह फिसल जाता या फिर जर्मनी की तरह जापान की भी पंदर बाट करने पड़ दी आयोप आप लोगों को जापान में हिरोशिमा और नागा सापकी पर गिराए गए नुकलियर बंब से हुए बिद्धवन्स के बारे में कुछ चांकारिया मिले होगी वीडियो अच्छा लगे तो इससे जादा से जादा से शेर करें जिन लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि और अब सब्सक्राइब कर ले और साथ ही इस तरह के अन्य वीडियो के नोटिफिकरिशन प्राप्त करने के लिए हमारे बेल आइकन को जरूर प्रस करें जिससे आने वाली वीडियो को नोटिफिकरिशन अब तक पहुंचती रहे हैं और अपने फीडबैक कमेंट बॉक्स में जरूर तक झाल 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 झाल